Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए स्वेटर का ब्यूटीफुल पैटर्न लेके आई हूँ। ये ladies sweater, gents sweater, kids sweater, सबके स्वेटर में डाला जाने वाला design Pattern है। ये टू रो पैटर्न है। अब मैं इसको बुनना स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले मैंने डिज़ाइन का एक छोटा सा बेस बना लिया है। इसमें मैंने थर्टीन फंदे लगाए हुए हैं, यानी तेरह फंदे लगाए हुए हैं। आप अपने हिसाब से, स्वेटर के हिसाब से फंदे लगाना, फिर बॉर्डर के ऊपर फंदे बढ़ाना चाहते हैं तो फंदे बढ़ा के फिर पैटर्न स्टार्ट करना। तो सबसे पहले मैंने पहले फंदे को स्किप कर लिया। अगर आप पहले फंदे को बुनते हैं तो आप बुन भी सकते हैं। आगे तीन फंदे सीधे बुनने हैं। ये पैटर्न की फ्रंट साइड है और ये बैक साइड है। तो फ्रंट साइड को ये तीन फंदे पहले सीधे बुन लिए, फिर धागा अपनी साइड को ले आके एक फंदा उल्टा बुनना है। ये फ्रंट साइड है, इसमें एक फंदा उल्टा बुनना है। फिर धागा बैक साइड को ले जाके आगे के तीन फंदे सीधे बुनने हैं। ये design Pattern वाला फंदा है, इसको फ्रंट साइड को उल्टा बुनना है। आगे भी धागा अपनी साइड को ले आके, फ्रंट साइड को ले आके आगे वाला फंदा उल्टा बुनना है। फिर धागा बैक साइड को ले जाके आगे के तीन फंदे सीधे बुनने हैं। ये पैटर्न बुनना बहुत इजी है। फर्स्ट रो में हमने सिर्फ तीन फंदे सीधे बुने हैं, एक फंदा उल्टा बुना है। तीन फंदे सीधे बुने हैं, एक फंदा उल्टा बुना है। ये फर्स्ट रो है। अब सेकंड रो बैक साइड, पहला फंदा इसको स्किप कर लिया, आगे का फंदा उल्टा बुन लिया। सेकंड रो बैक साइड में सभी फंदे हमने उल्टे ही बुनने हैं। जिस फंदे को हमने फर्स्ट रो में फ्रंट साइड को उल्टा बुना है उसको बैक साइड में उल्टा बुनना है ताकि ये फ्रंट साइड को सीधा आए। ये टू रो कंप्लीट हो गई है।
अब थर्ड रो पैटर्न तो सिर्फ टू रो वाला है, लेकिन मैं थर्ड और फोर्थ रो भी लगा के बता देती हूँ, क्योंकि डिज़ाइन टू रो में इतना निकलता नहीं है। इसमें भी पहले फंदे के बाद आगे के तीन फंदे सीधे लगाने हैं, जैसे हम लगाते आए हैं वैसे लगाने हैं। और आगे ये पैटर्न वाला फंदा है, इसको फर्स्ट रो में उल्टा बुना है, अब इसको थर्ड रो में उल्टा बुनना है। सेकंड रो में इसको बैक साइड से उल्टा बुना था तो ये फ्रंट साइड को ये सीधा आया था। सिर्फ फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ, सेवन्थ इन सिलाइयों में इसको उल्टा बुनना है। आगे के तीन फंदे सीधे हैं, इनको सीधा ही बुनना है। ये तीन फंदे सारे पैटर्न में ये सीधे ही बुनने हैं। आगे का फंदा ये डिजाइन पैटर्न वाला इसको उल्टा बुनना है। फिर धागा बैक साइड को ले जाके आगे के तीन फंदे सीधे हैं, इनको सीधा बुनना है। ये फोर्थ रो बैक साइड, पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। फोर्थ रो में सभी फंदे उल्टे ही बुनने हैं, जैसे हमने सेकंड रो में बुने हैं वैसे ही बुनने हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें। ये फोर रो कंप्लीट हो गई है, डिज़ाइन पैटर्न निकल गया है। अगर आपको मेरा बुना हुआ डिज़ाइन पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.